जय हिंद साथियों, आज हम अपनी इस नई वीडियो में हमारा जो लेक्चर चल रहा था उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 के संदर्भ में संविधान का, उसमें आज हम अपनी नई वीडियो में राष्ट्रपति की कुछ अन्य शक्तियों के बारे में चर्चा करेंगे। साथियों 40 प्रश्न का जो चौथा सेक्शन होता है, जिसमें जीएस, संविधान एवं मूल विधि से प्रश्न आते हैं, उसमें संविधान का जो सेक्शन है वह बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत ही आसान है। हम एक बार में अगर पढ़ेंगे ध्यान से, थोड़ी सी सजगता दिखाएंगे तो हम पूछे जाने वाले प्रश्नों का उत्तर बहुत ही ध्यान से, बहुत ही आराम से दे सकते हैं। अभी तक हमने पढ़ा था संघीय कार्यपालिका के तहत राष्ट्रपति के अधिकार, कर्तव्य एवं शक्तियों के बारे में, और जिसमें हमने दो राष्ट्रपति की दो शक्तियों के बारे में पढ़ा था, जिसमें नियुक्ति संबंधी शक्ति, नियुक्ति संबंधी शक्तियां और दूसरा अध्यादेश जारी करने की शक्तियां। इन दो शक्तियों के बारे में अभी तक हमने राष्ट्रपति की शक्तियों में एक शक्तियां नियुक्ति संबंधी और दूसरा अध्यादेश जारी करने की शक्तियों के बारे में हमने अभी चर्चा की। नियुक्ति संबंधी शक्तियों में हमने देखा था कि राष्ट्रपति द्वारा किनकी किनकी नियुक्ति की जाती है अथवा राष्ट्रपति को किनकी किनकी नियुक्ति करने का अधिकार प्राप्त है, जैसे प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति, केंद्र एवं राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने के लिए अंतरराज्यीय परिषद के सदस्यों की नियुक्ति। इन सब नियुक्तियों की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। इसके अलावा हमने चर्चा की थी राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति, जो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 123 के तहत प्राप्त है।
और चूँकि इसी अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है और यह प्रश्न उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 की लिखित परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत महत्वपूर्ण है। और यह एक बार फिर मैं आपको याद दिला दूँ, पीसीएस 2015 की प्रीलिम्स परीक्षा में पूछा जा चुका है। अब हम बढ़ते हैं राष्ट्रपति की अन्य शक्तियों के संबंध में चर्चा करेंगे और अगला जो हेडिंग होगा हमारा वह होगा राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ। राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ। साथियों, हम जानते हैं कि जो संसद है उसके तीन प्रमुख अंग हैं और वह है लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति भी भारत का संवैधानिक प्रमुख और संसद का एक अभिन्न अंग है। और राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों में हम चर्चा करते करते हैं कि विधायी कौन शक्तियाँ कौन कौन सी हैं राष्ट्रपति के पास, जिसमें राष्ट्रपति संसद के सत्र को आहूत आहूत एवं सत्रावसान करता है। राष्ट्रपति संसद के सत्र को आहूत एवं सत्रावसान करता है। राष्ट्रपति द्वारा संसद का सत्र बुलाया जाता है। संसद के सत्र को राष्ट्रपति संबोधित करते हैं। संसद का जब सत्र शुरू होता है एवं राष्ट्रपति द्वारा संसद के सत्र को समाप्त किया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रपति लोकसभा के निर्वाचन के बाद लोकसभा के सदस्यों के निर्वाचन के बाद, राष्ट्रपति लोकसभा के सदस्यों के निर्वाचन के बाद प्रथम सत्र को तथा प्रत्येक वर्ष के प्रथम संसद के सत्र को, प्रत्येक वर्ष के प्रथम संसद सत्र में अभिभाषण करता है। अभिभाषण करता है या आसान भाषा में संबोधित करता है। राष्ट्रपति संसद के सत्र को आहूत एवं सत्रावसान करता है। राष्ट्रपति लोकसभा के सदस्यों के निर्वाचन के बाद प्रथम सत्र को तथा प्रत्येक वर्ष के प्रथम संसद सत्र में अभिभाषण करता है। इसके अलावा साथियों, यदि किसी मामले में, यदि कोई विधेयक है या कोई मामला है जिसमें लोकसभा एवं राज्यसभा के बीच सहमति नहीं होती है, तब राष्ट्रपति लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त सत्र को आमंत्रित करता है एवं संबोधित करता है। यदि लोकसभा एवं राज्यसभा के मध्य असहमति होती है, असहमति होती है, तब राष्ट्रपति तब राष्ट्रपति दोनों सदनों की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है। यदि लोकसभा एवं राज्यसभा के मध्य कोई असहमति होती है, तब राष्ट्रपति दोनों सदनों के, दोनों सदनों के संयुक्त सत्र को बुला, बुलाता है एवं दोनों सदनों की संयुक्त सत्र की बैठक को संबोधित करता है। ये थी राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ। इसके अलावा राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों में कुछ अन्य महत्वपूर्ण शक्तियाँ हैं। जैसे कुछ मामले ऐसे हैं जिनमें राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। विधायी शक्तियों में राष्ट्रपति की राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों में कुछ शक्तियाँ ऐसी हैं राष्ट्रपति के पास कि राष्ट्रपति की पूर्व सहमति जिसमें आवश्यक होती है, जैसे किसी राज्य की सीमा निर्धारित करने। या किसी राज्य की सीमा निर्धारित करने या किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने, किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने अथवा किसी राज्य की सीमा निर्धारित करने या किसी नए राज्य के निर्माण में। ये तीन बातें ऐसे हैं जिनमें राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। इनमें राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। विधायी शक्तियों में राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है किन किन मामलों में? किसी राज्य की सीमा निर्धारित करने में या किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने में या किसी नए राज्य के निर्माण में। एक बात इसमें और है, वह है धन विधेयक पेश करने में। इसमें चौथी बात है धन विधेयक पेश करने में। ये चार बातें ऐसी हैं जिनमें राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। धन विधेयक पेश करने में, किसी नए राज्य के निर्माण में, किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने में अथवा किसी राज्य की सीमा को निर्धारित करने में राष्ट्रपति की विधायी शक्तियों के तहत राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है। ये थी राष्ट्रपति की कुछ प्रमुख विधायी शक्तियाँ। अब चर्चा करते हैं राष्ट्रपति की कुछ अन्य शक्तियों के बारे में। अगला, अगली बात है संसद के सदस्यों की मनोनयन संबंधी शक्ति। राष्ट्रपति की संसद के सदस्यों की मनोनयन संबंधी शक्ति।
साथियों, यदि राष्ट्रपति यह देखता है कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का प्रतिनिधित्व नहीं है, यदि लोकसभा में आंग्ल भारतीय आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तब राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह लोकसभा में लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों की नियुक्ति करता है। यदि राष्ट्रपति यह देखता है कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तब राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति महोदय द्वारा। इसी तरीके से राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में विज्ञान, कला एवं साहित्य के क्षेत्र से जुड़े राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में विज्ञान, कला एवं साहित्य के क्षेत्र से जुड़े ख्याति प्राप्त ख्याति प्राप्त बारह सदस्यों की बारह सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। सकती है। इसको हम एक बार फिर से समझते हैं साथियों। संसद के सदस्यों की मनोनयन संबंधी जो शक्ति है राष्ट्रपति की, उसमें राष्ट्रपति के पास यह अधिकार है कि लोकसभा एवं राज्यसभा में कुछ सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति कर सकता है या कुछ सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, जिसमें यदि राष्ट्रपति देखता है कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, ऐसे कंडीशन में राष्ट्रपति द्वारा दो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों की नियुक्ति लोकसभा में की जाती है। और इसके साथ ही यदि राष्ट्रपति द्वारा मनोनयन संबंधी शक्ति के तहत राज्यसभा में विज्ञान, कला एवं साहित्य के क्षेत्र से जुड़े ख्याति प्राप्त बारह व्यक्तियों की नियुक्ति राज्यसभा में की जा सकती है या राष्ट्रपति द्वारा बारह सदस्यों की नियुक्ति राज्यसभा में हो सकती है, जो कला, विज्ञान एवं साहित्य के क्षेत्र में कार्यरत, कार्य किए हैं या ख्याति प्राप्त व्यक्ति हैं विज्ञान, कला एवं साहित्य के क्षेत्र से। यहाँ से साथियों प्रायः ऐसे प्रश्न आ जाते हैं एक दिवसीय परीक्षाओं में, और यहाँ से प्रश्न आगामी उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती लिखित परीक्षा 2021 में भी आने की संभावना है कि राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में कितने अधिकतम सदस्यों की नियुक्ति हो सकती है। तो जिसका जवाब है दो, जो आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य हैं उनकी नियुक्ति लोकसभा में राष्ट्रपति महोदय द्वारा हो सकती है और जिनकी अधिकतम संख्या है दो। इसके साथ ही यदि सवाल आता है कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में अधिकतम कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं, तो उसका जवाब है राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में अधिकतम बारह सदस्य मनोनीत हो सकते हैं जो कला, साहित्य एवं विज्ञान के क्षेत्र से जुड़े हों।
यह थी राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति की शक्तियों के तहत संसद के सदस्यों की मनोनयन संबंधी शक्तियाँ। अब हम राष्ट्रपति के अन्य, राष्ट्रपति की जो अन्य शक्तियाँ हैं, उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। राष्ट्रपति की अन्य शक्तियों में राष्ट्रपति की सैन्य संबंधी शक्ति, सैन्य संबंधी शक्ति, राष्ट्रपति की सैन्य संबंधी शक्ति। साथियों, हम जानते हैं, हम सभी, आप में से प्रायः सभी लोग जानते होंगे कि राष्ट्रपति सशस्त्र सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है। सशस्त्र सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है, या राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, या राष्ट्रपति सशस्त्र सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है। जो सैन्य संबंधी शक्तियाँ हैं, जो सैन्य संबंधी शक्तियाँ हैं, वह राष्ट्रपति में ही निहित होती हैं। सैन्य संबंधी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित होती हैं। सैन्य संबंधी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित होती हैं, लेकिन परंतु वह विधि द्वारा नियमित होती हैं।
परंतु वह विधि द्वारा नियमित होती हैं। इसको थोड़ा समझ लेंगे। सैन्य संबंधी जो शक्तियाँ हैं, वह राष्ट्रपति में निहित होती हैं। राष्ट्रपति सशस्त्र सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, परंतु जो सैन्य संबंधी शक्तियाँ हैं, वो राष्ट्रपति में तो निहित होती हैं, लेकिन उसका जो नियमन है, वह विधि द्वारा होता है। यदि विधि यह तय करती है कि राष्ट्रपति की किसी पड़ोसी देश से युद्ध की कंडीशन है, युद्ध की स्थिति है तो विधि के अनुरोध पर राष्ट्रपति आक्रमण का आदेश राष्ट्रपति द्वारा होता है और उसके साथ ही युद्ध की समाप्ति की घोषणा भी अंतिम रूप से राष्ट्रपति महोदय द्वारा की जाती है। तो सैन्य संबंधी शक्तियाँ भी राष्ट्रपति में निहित होती हैं, परंतु वह विधि द्वारा नियमित होती हैं। यह थी साथियों राष्ट्रपति की सैन्य संबंधी शक्तियाँ। अब साथियों, हम अपने अगली क्लास में राष्ट्रपति महोदय की कुछ अन्य शक्तियों के संबंध में चर्चा करेंगे। राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ, संसद सदस्य के मनोनयन संबंधी शक्तियाँ और राष्ट्रपति की सैन्य संबंधी शक्तियों के बारे में भी हमने चर्चा की। इन शक्तियों के बारे में राष्ट्रपति के आप पढ़ते रहें, क्वेश्चन के प्रारूप को देखते रहें और अपने ज्ञान के भंडार में इसका भी भरण करते रहें, इसको भी अपने ज्ञान के भंडार में शामिल करते रहें। और हम मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में राष्ट्रपति की कुछ अन्य शक्तियों के साथ, इसकी हम चर्चा करेंगे। यदि इस वीडियो में आपको कोई बातें न समझ में आई हो तो इस वीडियो के आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जिस, जिसका जवाब मैं आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में दूँगा। तब तक साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक नमस्कार, जय हिंद।